की बात तो low cost carrier GoFirst ने क्लीन इश्यू के और फंड की कमी के बीच अगले दो दिनों के लिए नई बुकिंग पर रोक लगा दी है। एयरलाइन की तरफ से director general of civil aviation को इस बारे में जानकारी दी है।
GoFirst airlines ने डीजीसीए को सूचित कर दिया है कि उनकी सभी उड़ानें तीन और चार मई को रद्द रहेगी। न्यूज एजेंसी एएनआई के मुताबिक director general of civil aviation ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि GoFirst airlines के डीजीसीए को सूचित किया है कि अगली उसकी सभी उड़ानें तीन और चार मई को रद्द रहेगी। इस मामले से वाकिफ लोगों में से एक ने कहा, एयरलाइंस के पास अगले दो दिन के लिए टिकटों की कोई इनवेटिंग नहीं है, इसलिए टिकट बुकिंग प्लेटफॉर्म पर अगले दो दिनों की यात्रा के लिए ताजा बुकिंग उपलब्ध नहीं है। Director general of civil aviation के आंकड़ों के अनुसार एयरलाइंस की मार्केट शेयर एक साल से पहले 9.8 प्रतिशत की तुलना में इस साल मार्च में गिरकर 6.9 प्रतिशत पर पहुंच गई है। इस बीच GoFirst फ्लाइट के लिए टिकट बुक कराने वाले लोगों ने सोशल मीडिया पर नाराजगी व्यक्त की है। बार बार होने वाली समस्या और पेड एंड व्हिटनी से इंजनों को आपूर्ति न होने के कारण GoFirst को अपने कई विमानों को ग्राउंड करना पड़ा है। एयरलाइंस ने डेलावेयर फेडरल कोर्ट में एक इमरजेंसी याचिका दायर की है, जिसके दो मध्यस्थ निर्णयों को लागू करने की मांग की गई है। इसमें इंजन निर्माता कंपनी को GoFirst को सेवा योग्य इंजन तुरंत डिलीवरी करने का आदेश दिया गया था। वित्त वर्ष 2022-23 में एयरलाइंस को 1800 करोड़ रुपए का घाटा होने का अनुमान है। इसके पीछे अंतिम महीनों में इंजन की वजह से कई विमानों के उड़ान न भर पाने को जिम्मेदार बताया जा रहा है। GoFirst की कई महीनों तक एविएशन मार्केट में 8 से 10 प्रतिशत हिस्सेदारी हुआ करती थी, लेकिन मार्च के महीने में यह गिरकर 6.9 प्रतिशत रह गई है। Bureau report, GSTV.
तो शरद पवार बयासी साल के हैं। महाराष्ट्र की राजनीति में शरद पवार का एक बड़ा नाम है। वैसे देश की राजनीति में भी उनकी भूमिका को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। साल 1999 में उन्होंने कांग्रेस से अलग होकर अपनी पार्टी का गठन किया था, यानी पिछले 24 साल में एनसीपी की कमान शरद पवार के पास है। लेकिन अब उन्होंने अध्यक्ष पद छोड़ने का ऐलान किया है। तो आइए जानते हैं कि तिरसठ साल के सक्रिय राजनीतिक सफर के बाद शरद पवार कितनी संपत्ति के मालिक हैं।
साल 2020 में राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल करते वक्त शरद पवार ने हलफनामे में जो ब्यौरा दिया था, उसके मुताबिक उनके पास करीब 32.73 करोड़ रुपए की संपत्ति थी। 2020 में शरद पवार के पास कुल 25 करोड़ 21 लाख तैंतीस हजार तीन सौ उनतीस रुपए की चल संपत्ति और सात करोड़ बयावन लाख तैंतीस हजार नौ सौ इकतालीस रुपए की अचल संपत्ति थी, जो कुल मिलाकर बत्तीस पॉइंट चौहत्तर करोड़ की होती है।
अगर कर्ज की बात करें तो चुनावी हलफनामे के मुताबिक शरद पवार के परिवार पर 2020 तक कुल एक करोड़ रुपए का कर्ज था। शरद पवार के परिवार ने शेयर्स, बॉन्ड और डिबेंचर्स में भी पैसे लगाए हैं। इसके अलावा तीन साल पहले उनके परिवार के पास कुल अठासी लाख रुपए के सोने चांदी की ज्वेलरी थी, जिसकी कीमत में आज की तारीख में ज्यादा आंकी जाएगी। उसके अलावा शरद पवार ने चुनावी हलफनामे में बताया था कि उनके नाम पर कोई रजिस्टर नहीं है। हालांकि शरद पवार अक्सर टोयोटा लैंड क्रूजर और लेक्सस एलएक्स 570 कार में नजर आते हैं। ये दोनों बेहद ही हाईटेक कार है। टोयोटा लैंड क्रूजर की फिलहाल कीमत करीब एक करोड़ तीस लाख रुपए के आसपास है, जबकि लेक्सस एलएक्स 570 की कीमत करीब दो करोड़ चालीस लाख रुपए के आसपास है। यह बेहद लग्जरी कार है। बता दें, आज से तीन साल पहले 2020 में शरद पवार की कुल संपत्ति करीब बत्तीस पॉइंट तिहत्तर करोड़ रुपए थी। इससे पहले 2014 के चुनाव में उन्होंने जो जानकारी दी थी उसके मुताबिक छह साल के दौरान शरद पवार की संपत्ति में केवल 60 लाख रुपए का इजाफा हुआ था। 2014 के चुनाव में शरद पवार ने बीस करोड़ सैतालीस लाख निन्यानवे हजार नौ सौ सित्तेर पॉइंट इकतालीस रुपए की चल संपत्ति और ग्यारह करोड़ पैंसठ लाख सोलह हजार दो सौ नब्बे की अचल संपत्ति समेत कुल बत्तीस पॉइंट तेरह करोड़ रुपए की कुल संपत्ति की घोषणा की थी। Bureau report, GSTV.
तो यूपी नगर निकाय चुनाव के लिए पहले चरण का मतदान 4 मई को होगा। नेता वोट की खातिर ट्विटर वार करना शुरू कर दिया है। एक दूसरे पर आरोप लगाने और मतदाताओं को लुभाने का सिलसिला अभी भी लगातार जारी है।
यूपी निकाय चुनाव को लेकर सभी दल अपने चुनावी वादों से ज्यादा से ज्यादा वोटर्स को अपने पक्ष में करने की कोशिश में है। साथ ही एक दूसरे की कमियां भी सामने ला रहे हैं और यह भी बता रहे हैं कि उन्हें वोट देने से क्या फायदा होगा और नहीं देने से क्या नुकसान होगा। इस बीच बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्ष मायावती ने ट्वीट के जरिए निकाय चुनाव मतदान से पहले बड़ा बयान दिया है। मायावती ने विरोधी पार्टियों पर सीधा निशाना साधते हुए मतदाताओं से भावुक अपील की है। इसके साथ ही उन्होंने गंभीर आरोप भी लगाए हैं। बता दें कि मायावती की पार्टी इस बार भी दलित मुस्लिम वोट बैंक के भरोसे अपनी नैया पार लगाना चाहती है। पार्टी अच्छा प्रदर्शन करने को लेकर काफी गंभीर है, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव में बसपा का प्रदर्शन बहुत खराब रहा था। बसपा प्रमुख मायावती ने कहा कि यूपी निकाय चुनाव के तहत 4 मई को होने वाले पहले चरण के चुनाव हेतु हालांकि विरोधी पार्टियों ने शाम दाम दंड भेद आदि अनेक हथकंडों का लगातार इस्तेमाल किया है, लेकिन लोगों को वोट के अपने बहुमूल्य संवैधानिक हक एवं दायित्व के प्रति वफादार एवं ईमानदार रहकर ही वोट डालना है। मायावती ने आगे कहा कि साथ ही इस चुनाव के लिए भी भाजपा एवं अन्य विरोधी पार्टियों ने लुभावने वादे, हवा हवाई बातों तथा कागजी दावे करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है, लेकिन वोटरों को इनके बहकावे में न आकर अपने क्षेत्र के हित एवं विकास के लिए बीएसपी उम्मीदवारों को ही वोट देने की अपील की।
Bureau report, GSTV.
भारतीय नौसेना को बहुत जल्द खतरनाक स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल स्टेरॉइड मिल जाएगा। इस विध्वंसक ने समुद्री ट्रायल शुरू कर दिया है। इस साल के आखिरी महीने में इसे नौसेना को सौंप दिया जाएगा। इसका नाम द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई इम्फाल की लड़ाई के शहीदों की याद में रखा गया है।
यह पहला जंगी जहाज है जिसका नाम उत्तर पूर्व के किसी राज्य के नाम पर रखा गया है। इसका डिस्प्लेसमेंट 7400 टन है। 535 फीट लंबे इस जंगी जहाज का बीम सत्तावन फीट का है। यह एक डीजल इलेक्ट्रिक इंजन से चलने वाला युद्धपोत है। समुद्र में इसकी अधिकतम गति छप्पन किलोमीटर प्रति घंटा है। अगर यह 33 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो इसकी रेंज 7400 किलोमीटर है। 45 दिनों तक लगातार समुद्र में तैनात रह सकता है। इस युद्धपोत पर 50 अधिकारी और 250 नौसैनिक तैनात हो सकते हैं। इसमें चार कवच डिकॉय लॉन्चर्स लगे हैं। इसके अलावा बेहतरीन रडार और कॉम्बैट मैनेजमेंट सिस्टम लगा हुआ है। इसमें 32 बराक 8 मिसाइलें, 16 ब्रह्मोस एंटीशिप मिसाइल, चार टॉर्पीडो ट्यूब्स और दो एंटी सबमरीन रॉकेट लॉन्चर्स, सात प्रकार के गन्स होते हैं। ध्रुव और सी किंग हेलीकॉप्टर तैनात है। ये ऐसे युद्धपोत है जिससे लगातार ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों का परीक्षण किया जा रहा है। इसके अलावा इस युद्धपोत पर 21 इंच के चार टॉर्पीडो ट्यूब्स है। साथ ही दो आरबीयू 6000 एंटी सबमरीन रॉकेट लॉन्चर्स भी लगाए गए हैं। इसमें सुरक्षा के लिए डीआरडीओ द्वारा बनाया गया इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर शक्ति ईडब्ल्यू सुइट और कवच चेक सिस्टम लगा है। आईएनएस इम्फाल में 32 एंटी एयर बराक मिसाइलें तैनात की जा सकती है, जिनकी रेंज 100 किलोमीटर है। या बराक 8 ईआर मिसाइलें तैनात की जा सकती है, जिसकी रेंज 150 किलोमीटर है। इसमें 16 एंटी शिप या लैंड अटैक ब्रह्मोस मिसाइलें लगा सकते हैं। इसके अलावा एक छिहत्तर एमएम की ऑटो मेराला तोप, चार ए के छह सौ तीन सी I W S gun लगी है। आईएनएस इम्फाल पर दो वेस्टलैंड सी किंग या एच एल ध्रुव हेलीकॉप्टर ले जा सकते हैं। इस युद्धपोत में state of the art sensor लगे हैं, जो दुश्मन के हथियारों का आसानी से पता कर सकते हैं। ये सेंसर्स ऐसे डेक में लगाए गए हैं जिन्हें दुश्मन देख नहीं सकता। इसमें बैटल डैमेज कंट्रोल सिस्टम लगाए गए हैं, यानी युद्ध के दौरान अगर जहाज के किसी हिस्से में नुकसान हो तो पूरा युद्धपोत काम करने बंद न करे। Bureau report, GSTV.